नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nagesh Bhardwaj के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको हम एक नया अपडेट बताएंगे। नया अपडेट कहने का मतलब यह है कि आज के इस वीडियो में आपको हम टाइपिंग के बारे में बताएंगे कि आखिर beltron जो data entry operator का वैकेंसी लेने वाला है उसमें टाइपिंग क्या होने वाला है, क्या फॉन्ट आएगा, कितना आपको स्पीड करना है और भी सारी जो बातें हैं वो आपको इस वीडियो में बताई जाएंगी। क्योंकि बहुत सारे दोस्तों के मन में यह संशय है कि आखिर टाइपिंग हमको इंग्लिश में पास होना है या फिर हिंदी में पास होना है, या फिर हिंदी किस फॉन्ट में लिया जाएगा, कुर्ती देव, मंगल फॉन्ट या फिर किस में लिया जाएगा, ये बहुत सारे मित्र हमारे पूछ रहे थे। तो चलिए चालू करते हैं इस वीडियो को। और वीडियो चालू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं हम टाइपिंग के बारे में। तो जैसा कि आप जानते हैं कि beltron जो एग्जाम लेगा वह पहले 60 नंबर का सीबीटी यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन लेगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लेगा, आपसे कंप्यूटर पर ही टेस्ट होगा, ऑनलाइन टेस्ट होगा। और 60 क्वेश्चन में आपको 30 नंबर लाना है जो भी जनरल है उनके लिए, और जो महिला है उनके लिए 24 नंबर, और जो दिव्यांग है उनके लिए 21 नंबर कट ऑफ रखा गया है। अगर आप इस कट ऑफ को पार करते हैं तो आपकी बहाली होगी। अब एक बात ध्यान रखिए कि जिस दिन आपका सीबीटी होगा, मैं अभी तक के बारे में बता रहा हूं कि जो beltron ने बताया है उसी पे आधारित मैं आपको बात अभी बता रहा हूं कि जिस दिन आपका सीबीटी होगा उसी दिन आधे एक घंटे के अंतराल पे आपका जो है typing test ले लिया जाएगा। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, आपका सीबीटी एग्जाम देकर आपको उसी सेंटर पर आना है और उसके आधे से एक घंटे बाद ही आपका जो है typing test लिया जाएगा। और typing test दोनों एक ही दिन होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों का एक ही दिन आपको typing test देना होगा। अब मान लीजिए कि आप सीबीटी एग्जाम देकर आए, आधे घंटे वेट किया, फिर आपको बुलाया जाएगा उसी हॉल में और आपको बैठाया जाएगा कंप्यूटर पे। अब आपको देना है हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग। सबसे पहले हो सकता है कि आपको हिंदी टाइपिंग देना हो या फिर इंग्लिश टाइपिंग देना हो। अब एक बात ध्यान रखिए कि आप जो भी पहले टाइपिंग दीजिएगा आपको पांच मिनट का समय दिया जाएगा। यूं तो नॉर्मली जहां भी आप टाइपिंग का अपना प्रयास करते हैं या फिर अपना स्किल बनाते हैं वहां पे आप 10 मिनट का आप टाइमिंग लेकर और अपना जो है टाइपिंग अपना बनाते हैं। लेकिन beltron के ऑफिस में जहां आपका typing test लिया जाएगा वहां पर आपको पांच मिनट का समय दिया जाएगा। यानी पहले मान लीजिए कि आपने इंग्लिश में टाइपिंग अपना एग्जाम दिया, अब आपको पांच मिनट का समय दिया जाएगा, पांच मिनट में आप जो भी आपको टाइपिंग करना होगा वो आप कर लीजिएगा। और एक आपको बात बता दें कि मैं पिछली बार के अकॉर्डिंग बता रहा हूं कि आपका स्क्रीन पे जो है वह टेक्स्ट रहेगा और आपको स्क्रीन पर ही देखकर और स्क्रीन पर ही आपको टाइपिंग करना होगा। ऐसा नहीं कि आपको सामने कोई पेपर रख दिया जाएगा या फिर किताब रख दिया जाएगा और आपको उसमें से देखकर टाइपिंग करना है, ऐसा नहीं होता है। स्क्रीन पर स्क्रीन पर ही आपको टेक्स्ट रहेगा और आपको फिर उसी में से देखकर और आपको स्क्रीन पर टाइप करना होता है।
अब आप पांच मिनट का टाइपिंग जब इंग्लिश का कर लेंगे या फिर हिंदी का कर लेंगे तो आपको फिर से पांच या दस मिनट का ब्रेक दिया जाएगा। फिर अब आप वहां पे हिंदी का typing test देंगे या फिर इंग्लिश का, अगली बार फिर आपको पांच मिनट दिया जाएगा और आप टाइपिंग अपना टेस्ट देंगे। अगर हम बात करें हिंदी टाइपिंग की, तो हिंदी टाइपिंग के लिए आपको मंगल फॉन्ट का रेमिंगटन गेल कीबोर्ड जो है उस पर आपको अपना टाइपिंग बनाना होगा। जी हाँ, कुर्ती देव नहीं, मंगल फॉन्ट, और मंगल फॉन्ट का वो भी रेमिंगटन गेल जो कीबोर्ड है वही आपको उस पर आपको टाइपिंग अपना बनाना होगा। मैं आपको इस पर ही वीडियो बनाऊंगा कि आप मंगल फॉन्ट का रेमिंगटन गेल कैसे अपने लैपटॉप या फिर पीसी में कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे अपना आप प्रयास कर सकते हैं, कैसे अपना टाइपिंग आप बना सकते हैं। मैं इस पर भी आपको एक वीडियो बनाकर बता दूंगा। और रहा बात आपको टाइपिंग, तो आप रोज पांच से दस मिनट आप टाइपिंग प्रयास कीजिए, आपका टाइपिंग बन जाएगा। बहुत सारा समय है। और आप ये भूलिएगा मत कि टाइपिंग और सीबीटी एक ही दिन होगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं, सोचते हैं कि चलो पहले सीबीटी होगा, उसके बाद हमको सीबीटी का रिजल्ट आने में पाँच छह महीना लग जाता है, फिर हमको टाइपिंग का मौका मिलेगा तो उतना देर में टाइपिंग का बना लेंगे। नहीं, आप अभी से ही तैयारी कीजिए, टाइपिंग साथ और सीबीटी दोनों का तैयारी एक साथ कीजिए, सीबीटी का भी तैयारी कीजिए और अपना टाइपिंग का भी तैयारी कीजिए, क्योंकि अभी तक के हिसाब से मैं बता रहा हूं कि beltron जो है typing test और सीबीटी एक ही दिन लेगा। और अगर आप सोच रहे हैं कि बाद में लेगा तो आपकी भूल है, आप कहीं ऐसा करने में अपने के साथ धोखा ना कर लें। तो टाइपिंग अपना भी से कीजिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों, और अपना आप सीबीटी का भी तैयारी कीजिए। और आपको एक बात बता दें टाइपिंग से संबंधित कि अभी तक जो beltron ने नोटिफिकेशन निकाला है उसके हिसाब से आपका इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट होना चाहिए और आपका हिंदी में 25 वर्ड पर मिनट होना चाहिए। जब आप एग्जाम देंगे तो आपको beltron का typing test पास करने के लिए या तो आप इंग्लिश में 30 वर्ड पर मिनट अपना एग्जाम पास कीजिए या फिर हिंदी में आप 25 वर्ड पर मिनट पास कीजिए। दोनों में से किसी एक में अगर आप पास हो जाते हैं तो आप beltron का typing test निकाल लेंगे। मैं पिछली बार का बता रहा हूं, मैं आपको स्क्रीन पर दिखा भी दूंगा कि पिछली बार जो टाइपिंग हुआ था 2019 में, उसमें कैसे कैसे बच्चे पास हुए थे। बहुत बच्चे ऐसे हैं जिनका हिंदी में टाइपिंग जीरो था या फिर चार वर्ड पर मिनट या फिर पांच वर्ड पर मिनट था, लेकिन इंग्लिश में उनका तीस वर्ड के ऊपर था तो उनको पास कर दिया गया था। या बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनका हिंदी में तीस या पच्चीस था, लेकिन इंग्लिश में उनका दो, तीन, चार, पांच या फिर दस वर्ड पर मिनट था, उनको पास कर दिया गया था। यानी कहने का मतलब है कि या तो आप हिंदी में पास होइए या फिर आप इंग्लिश में पास होइए, दोनों में से किसी एक में आपको पास होना है typing test में। लेकिन यह भी बात है कि पिछली बार जो था वो थोड़ा बच्चे कम थे, कैंडिडेट कम थे, तो ऐसा कर दिया गया था। लेकिन अब की बार हो सकता है कि कैंडिडेट बहुत ज्यादा मात्रा में अगर फॉर्म भरते हैं तो beltron ऐसा भी कर सकता है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में पास करने के लिए मैंडेटरी कर दे। लेकिन जहां तक मुझे अभी तक मालूम है कि beltron जो है वो ऐसा नहीं करेगा, या तो आप हिंदी में या फिर आप इंग्लिश में किसी एक में आप पास हो जाएंगे तो आपको typing test पास कर दिया जाएगा।
तो चलिए, I hope आपको टाइपिंग पे संबंधित आज का ये टॉपिक समझ में आया होगा और पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले अंक में किसी नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।
देख सकते हैं स्क्रीन पर ये है फाइनल रिजल्ट जो beltron के द्वारा 2020 में typing test लिया गया था और एमसीक्यू टेस्ट का तीनों का इसमें आपको रिजल्ट दिया गया है। आप देख सकते हैं ऊपर हेडिंग है final result of typing test of DO candidates held on अठारह उन्नीस बीस इक्कीस फरवरी 2020 in ascending order of registration number. यानी कि जो रिजल्ट है वह रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से ही दिया गया है, इसमें आपका मेरिट कोई काम नहीं करेगा। जैसे आपने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है वैसे ही आपका ऊपर सबसे नाम रहेगा रिजल्ट में और वैसे ही आपका जो है वह पैनल बनेगा इसका। आप देख सकते हैं इसमें जो कट ऑफ है जनरल कैंडिडेट्स के लिए टाइपिंग के लिए वो इंग्लिश में थर्टी वर्ड पर मिनट है और हिंदी में पच्चीस वर्ड पर मिनट है। यानी दोनों में से कोई एक में आप अगर पास हैं तो आपका रिजल्ट आ गया है। आपको नीचे हम दिखाएंगे। वहीं जनरल और वहीं एस सी एस टी और वुमेन के लिए जो है इसमें टेन परसेंट वेटेज दिया गया है और उनका इंग्लिश जो में इंग्लिश में जो है वो सत्ताईस वर्ड पर मिनट है, हिंदी में तेईस वर्ड पर मिनट है। और वहीं पीएच के लिए इंग्लिश में छब्बीस वर्ड पर मिनट और हिंदी में इक्कीस वर्ड पर मिनट है, क्योंकि पीएच को पंद्रह परसेंट का वेटेज दिया गया है। आप देख सकते हैं सबसे पहले ऊपर नाम जो है वो सुप्रिया कुमारी का है, जिनका एमसीक्यू में छत्तीस नंबर आया था और इंग्लिश में उनका थर्टी थ्री पॉइंट टू का स्पीड था और हिंदी में उनका छत्तीस वर्ड पर मिनट का स्पीड था। लेकिन आप नीचे देखिएगा तो वहीं चार नंबर में उज्जवल कुमार वर्मा जी हैं जो जनरल से बिलोंग करते हैं, उनका एमसीक्यू में थर्टी एट था और इंग्लिश में thirty one point seven word per minute था और हिंदी में उनका उन्नीस पॉइंट छः वर्ड पर मिनट था। यानी कि वो हिंदी में फेल हैं लेकिन फिर भी उनका रिजल्ट आ गया है क्योंकि इंग्लिश में वो पास थे, उनका इंग्लिश में स्पीड जो था वो इक्कीस पॉइंट सात था। ऐसे ही बहुत सारे लिस्ट हैं, आप नीचे आते जाइएगा तो आपको एक एक से एक लिस्ट देखने को मिलेगा। इसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों का जीरो भी स्पीड है हिंदी में, फिर भी उनको पास कर दिया गया है। जैसे कि मैं आपको एक दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं पाँच सौ इक्कीस नंबर पे इमरानुल हक जी हैं, जिनका एमसीक्यू में थर्टी वन नंबर है लेकिन उनका इंग्लिश में थर्टी सिक्स पॉइंट एट है और हिंदी में उनका जीरो वर्ड पर मिनट है, लेकिन फिर भी उनको पास कर दिया गया है। वैसे ही आप और नीचे आइएगा थोड़ा तो पाँच सौ सैंतालीस नंबर देखिएगा कि विशाल कुमार जी हैं, जिनका एमसीक्यू में थर्टी फोर नंबर है और इंग्लिश में थर्टी पॉइंट एट नंबर है, मतलब कि स्पीड है, और उनका हिंदी में जीरो वर्ड पर मिनट है, फिर भी उनको पास कर दिया गया है क्योंकि वो इंग्लिश में पास थे। वैसे आप थोड़ा नीचे और आइएगा तो आप छः सौ अस्सी नंबर पर देखिएगा तो छः सौ अस्सी नंबर पर जो है आपको देखने को नाम मिलेगा एम डी शहजाद साकिर का, जो कि जनरल से बिलोंग करते हैं। उनका एम सी क्यू में थर्टी थ्री नंबर है और इंग्लिश में थर्टी पॉइंट फोर का स्पीड है और हिंदी में उनका जीरो है, फिर भी उनको पास कर दिया गया है। तो कहने का मतलब यही है कि ये बहुत लंबा लिस्ट है, सात हज़ार तीन सौ ग्यारह अभ्यर्थियों का लिस्ट है, जिसमें आप देखिएगा तो बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे हैं कि जिनका जीरो स्पीड है इंग्लिश में या फिर हिंदी में, फिर भी उनको पास कर दिया गया है क्योंकि वह दूसरे सब्जेक्ट में अपना स्पीड बना कर रखे हैं, मतलब कि दूसरे सब्जेक्ट में जो है उनका स्पीड अच्छा है, वो पास है। कहने का मतलब है कि आप किसी एक भी सब्जेक्ट में हिंदी या फिर इंग्लिश किसी में भी अगर पास हैं typing test में तो आपका रिजल्ट आ जाएगा, आपको घबराना नहीं है। किसी एक में भी आप अपना स्पीड बना लीजिए। ये जो है पिछले typing test का रिजल्ट है। इस बार भी beltron यही नियम को फॉलो करेगा।